ये गाइज दिस इस अनुप सिवास्ता अनुबर वाचिंग मैं यूटूब चैनल अनुप के व्लॉग हम इस समय अध्या में हैं और एध्या में जिस जगह हैं वो है कारिशाला तो चलिए इसके अंदर का आपको नजारा हम दिखाते हैं आपसे एक रिक्वेस्ट है आप वीडियो में अंतर तक जरूर बने रहे हैं चलिए इसी के साथ हम वीडियो को शुरू करते हैं यह कारिशाला कारिशेवक पूरब में इस्तित है जो की हनमानगड़ी से लंसम एक किलोमेटर के दूरी पर इस्तित है और यह फिलर जो की देख है जो की छे कुंटल 13 किलो का है और इसकी फूरी आठ किलोमेटर तूर तक जाएगी और यह राम मंदिर में इनका उप्योग किया जाएगा और यह सामने राम मंदिर का मॉडल है यह राम मंदिर आपकी दो फ्लोर क्यों होगी इस चलिए आपको थोड़ा और पास से लिखाते हैं और यह आपको जो दिखरा है जॉली में रखते हुई सपेद पत्ता यह सपेद संग्मर्मर है इनका भी उप्योग मंदिर मनाने में किया जाएगा और का साला के अंदर में ही आपको भगवाश्यू की एक छोटी समंदिर देखने लिएगा और यह देख लिए पत्तर कुत्त जो तराज करके रखे गये हैं क्या बढ़ना डिजाइन बना हुए हैं और यह सब हैंड मेट डिजाइन हैं और कुछ इंस्टूमेंट के द्वारा भी यह डिजाइन बनाए गए हैं देखे बहुत ही खुशूरा डिजाइन हैं और इनी सब पत्तरों के द्वारा ही राममंदिल का निर्मार किया जाएगा यह पत्तर लाल पत्तर हैं जो कि राजिस्थान के भरतपुर जिले से मगाए गये हैं और कुछ पत्तर उत्तर प्रदेश के मेज़ापूर से भी मगाए जाएंगे वहाँ भी कुछ लाल पत्तर होते हैं कुछ पत्तर यहां पर पहले से ही कटिंग करके रखते हुए हैं और जो यह आपको एक काला और दाग दिख रहा है इन सब की साफसफाई करके ही राम मंदे में उप्योग किये जाएंगे और यह बहुत ज़्यादा खुबशूरा डिजाइन है और यह भी देख लेजिए यह भी बहुत ही खुबशूरा डिजाइन है यह पर यह पर यह पर ही पत्तों की काटिंग का कांव होता है तो चलिए इसके साथ बस इतना ही अगर हां आपको वीडियो हमारी पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी तक माई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज माई चैनल को सब्सक्राइब करें